आपका हमारे चैनल NSTI TECH INFO में स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं जो भी जनरल कंपटीशन के Exam में एक दो क्वेश्चन आते ही रहता है इस टॉपिक से, ये है केमिस्ट्री का Periodic Table. यहाँ सबसे पहले हम जानेंगे कि, कि इसका जो है कि Periodic Table का जो है कि इतिहास कहाँ से स्टार्ट होता है, किस सन से। उसके बाद हम Periodic Table के कई सारे प्रॉपर्टीज़ हैं उनको भी जानेंगे और इसमें किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं वो भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए Periodic Table जब 18वीं सदी से पीछे जाते हैं हम, 16वीं, 17वीं, 18वीं सदी तक किसी को इन सब सारी चीज़ों के बारे में उतना कुछ पता नहीं था, बस कुछ तत्व थे जिनको ये लोग जानते थे। लेकिन एक वैज्ञानिक आए डोबेराइनर, वो 1817 में, तो डोबेराइनर ये 1817 में पहली बार लाए। तो इनका जो त्रिक नियम था, ठीक है, कि तीन तीन के समूह में बनाइए और जो समूह में आएंगे एक दूसरे के साथ इस तरीके का था कुछ कि एक दो तीन ऐसे करके एक दो तीन एक दो तीन ऐसे करके लिखते जाइए और जो इससे ये क्या हो प्रॉपर्टी मैच होगा। लेकिन बाद में जाने पे क्या पता चला कि इनका कोई इस पे जो है कि बहुत सारा गलती था। तो उस समय के लिए तो ये मान्य था कुछ दिनों के लिए, कुछ सालों के लिए, लेकिन फिर बाद में फ्लॉप हो गया। हमें बस जानना यह है कि डोबेराइनर ने 1817 ईस्वी में त्रिक सिद्धांत दिया था, ठीक है। अब आते हैं हम अपना दूसरा। तो दूसरा हमारे क्या कौन से वैज्ञानिक थे, सिर्फ तीन चार ही वैज्ञानिक थे इसमें। तो पहला ये वैज्ञानिक हो गए डोबेराइनर, दूसरा है न्यूलैंड, न्यूलैंड्स। अब देखिए ये कितने में थे, 1868 में। देखिए इन्होंने क्या किया था 1868 में कि एक जैसे कि आठ आठ इस तरीके से बनाए हुए थे, आठ वो बनाए हुए थे, आठ। अब देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो आठ में क्या था कि जैसे सारे गामा पाए दा पूरा जो होता है आठ, तो वो सब चीज यहीं पे था। तो इन्होंने एट ऑक्टेव नियम दिया था यहीं पे। तो इस तरीके से बोले थे कि ऐसे ऐसे जो भी तत्व आएंगे इनको सजाने के बाद जो भी आएंगे तो इस तरीके का जो भी होगा उसका प्रॉपर्टी सेम होगा, इस तरीके से कॉलम। लेकिन ये भी नहीं चल पाया, उतना अच्छा नहीं था। फिर इसके जस्ट एक साल बाद ही जो एक अच्छा सा था उस समय के लिए, बहुत अच्छे वैज्ञानिक थे, बड़े वैज्ञानिक थे, उनका नाम था मेंडलीफ। तो मेंडलीफ ने जस्ट 1968 के बाद उन्नीस सौ उनहत्तर में ही, अठारह सौ उनहत्तर में ही क्या किए, एक Periodic Table उन्होंने बनाया। तो उनका Periodic Table बहुत ज़्यादा फेमस है क्योंकि उस समय पहली बार इतना अच्छा Periodic Table आया था। अच्छा, Periodic Table बनाने का क्या मतलब है, Periodic Table क्यों बनाया गया? तो Periodic Table इसलिए बनाया गया कि अगर सभी चीज़ों को सजा के रखा जाए सारे तत्वों को, तो उनकी प्रॉपर्टीज़ को मिलाने में, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ को मिलाने में क्या होगा कि आसानी होगी कि अच्छा ये ये तत्व एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। अगर इस तरीके से कैसे कोई भी कहीं भी हो तो बिखरे हुए रहेंगे तो पता नहीं चल पाता है, इस वजह से। अब देखिए न्यूलैंड्स के बाद आए हमारे मेंडलीफ। तो मेंडलीफ, मेंडलीफ कब दिए थे इन्होंने? अठारह सौ उनहत्तर में। ठीक है, बात समझ गए। ये याद रखना है, ये जो तीन पॉइंट है कौन किसने कब दिया था, तो इनका था। तो ये क्या बोले थे कि प्रॉपर्टी क्या था, लॉ क्या था इनका, कि तत्व के परमाणु भार, बात समझ में आ गया, परमाणु भार के बढ़ते क्रम में इन्होंने सजाया था, बढ़ते क्रम में सजाया था। तो इन्होंने बोला था कि अगर हम सारे तत्वों को जितने भी हैं उनको उनके परमाणु भारों के बढ़ते हुए क्रम में सजाएं तो क्या होगा कि जो एक कॉलम में तत्व होंगे उनके प्रॉपर्टीज मिलेंगे। तो इन्होंने किस तरीके का बनाया था, तो इनमें क्या था, नौ वर्ग था और सात आवर्त था। बात समझ में आ गया। आवर्त कैसा होता है, ऐसे, तो एक दो इस तरीके से था, सात सात था। अब देखिए वर्ग, जो वर्ग है नौ कैसे था, ऐसे, लेकिन एक ही वर्ग में दो था, तो इस वजह से ए बी, तो नौ दूना अट्ठारह हो गया। तो आपको कितना याद रखना है, नौ वर्ग था और सात क्या था, आवर्त। ये बात समझ में आ गया। यहां से इनका क्या रूल था कि परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में। अब इसमें आता है कि इनके नियम में क्या-क्या गलती थी, ठीक है, गलती क्या-क्या था। तो गलती ये सब पूछता है, गलती ये था कि हाइड्रोजन को ये मतलब कि एक उचित प्लेस नहीं दे पाए थे। आज भी हाइड्रोजन का उचित प्लेस नहीं है कि कहाँ पे रखा जाए। तो इस तरीके से क्या था कि कोई भी उचित प्लेस नहीं है कि कहाँ रखा जाए। प्लस कई सारे ऐसे तत्व थे जिनके जो है कि एक दूसरे से जो प्रॉपर्टी है मैच नहीं करता था, फिर भी वो एक ही कॉलम में थे। बात समझ में आ गया। ये था दूसरा। और तीसरा ये था कि ये तो बोले थे कि परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में, पहले कम परमाणु भार, उसके बाद ज़्यादा, उसके बाद उससे ज़्यादा। लेकिन कहीं कहीं क्या हुआ था कि परमाणु भार जिसका ज़्यादा था वो पहले आ गया था और जिसका कम था वो बाद में। तो इस तरीके से इनमें भी कुछ कमियां थी। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट हमारा है वो है modern periodic table. Modern periodic table में क्या था कि मॉडर्न Periodic Table में एक रूल आया। तो सबसे पहले मूजले नाम के एक वैज्ञानिक थे, तो उन्होंने क्या लाया कि मॉडर्न Periodic Table किस लॉ को फॉलो करता है। तो वो जस्ट एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे उस समय। तो एक्सपेरिमेंट करते करते उन्होंने देखा कि जो है कि तत्व है, तत्व और इसका परमाणु क्रमांक। जब ये इस तरीके से किए एक्सपेरिमेंट तो इस तरीके का कुछ ग्राफ आया। तो इनको ये बात पता चल गई कि तत्व जो हैं उनके जो प्रॉपर्टीज़ है, चाहे वो फिजिकल हो या केमिकल, वो उनके परमाणु भार के आवर्ती फलक नहीं होते हैं। मतलब कि परमाणु भार के बढ़ते हुए क्रम में सजा के रखें तो सही नहीं होगा, अगर हम उसको परमाणु क्रमांक के बढ़ते हुए क्रम में सजा के रखें तो सही होगा। तो इसी वजह से क्या है कि मॉडर्न Periodic Table में आप देखे होंगे कि हाइड्रोजन का वन है क्या परमाणु क्रमांक, हीलियम का दो है, लिथियम का तीन है, इस तरीके से आगे बढ़ते हुए लिखा गया है। तो क्यों? क्योंकि मॉडर्न Periodic Table में यही बात कही गई थी। अब देखिए मॉडर्न Periodic Table में याद करने वाली कौन सी बात है कि मॉडर्न Periodic Table का लॉ किसने दिया था? तो मुजले ने दिया था। किसने दिया था? मुजले, मुसले, कुछ ऐसे ही बोलते हैं इनको। क्यों? क्योंकि एस और स और ज में क्या है कि इंग्लिश में थोड़ा सा दिक्कत होता है सबको, तो कोई भी मुजले लिख देता है या फिर मुसले लिख देता है, मुजले पढ़ते हैं एक्चुअली। तो देखिए इसमें याद रखने वाली बात यह है कि ऐसे ऐसे जो कॉलम है वो कितने हैं इस तरीके से, ये जो इधर से कॉलम है ये सात है और इधर से जो है वो अट्ठारह है। तो इसको क्या बोलते हैं हम? इसको कॉलम, कॉलम बोलते हैं। बात समझ गए? कॉलम कितने हैं? अट्ठारह। और रॉ कितने हैं? ऐसे आवर्त, आवर्त कितने हैं? आवर्त इसमें सात हैं और कॉलम को वर्ग बोलते हैं। बात समझ गए? वर्ग कितने हैं? अट्ठारह। इतना बात समझ में आ गया, आवर्त सात है और वर्ग अट्ठारह है। अब इस तरीके से तकरीबन इस समय मॉडर्न Periodic Table में कितने हमारे हैं तत्व? एक सौ अट्ठारह तकरीबन तत्व हैं। पहले एक सौ आठ थे, फिर धीरे धीरे एक से दूसरे को क्या किया गया, थोड़ा सा चेंज कर करके आर्टिफिशियली एक नया मेटल या नॉन मेटल क्या हुआ कि बनाया गया। अब देखिए हमारे परमाणु जो है कि ये Periodic Table है, इसमें किस किस तरीके के परमाणु हैं। सबसे पहले तो हम Periodic Table का कुछ बनाते हैं थोड़ा सा, उसके बाद देखते हैं कि आपको परमाणु जितने भी हैं उनका परमाणु क्रमांक और परमाणु भार याद होना चाहिए। क्यों? क्योंकि कभी-कभार ऐसा प्रश्न पूछा जाता है जिससे कि आप क्या करेंगे कि कंफ्यूज होके नहीं कर पाएंगे। जैसे कि आपको पता है हाइड्रोजन का होता है परमाणु क्रमांक वन, लेकिन इसका परमाणु भार कितना होता है वन। उसी तरीके से हीलियम का कितना होता है परमाणु क्रमांक टू, लेकिन इसका परमाणु भार चार होता है। तो आमतौर पे लोगों को धारणा ये है कि परमाणु क्रमांक जितना होता है उसका दुगना परमाणु भार होता है, लेकिन क्लोरीन के केस में कितना होता है, क्लोरीन है तो इसका कितना होता है सत्रह होता है परमाणु क्रमांक, लेकिन परमाणु भार कितना होता है थर्टी फाइव पॉइंट फाइव। अब देखिए सत्रह दूना चौंतीस करके कोई डाटा, अब मान लीजिए आपको बोल दिया ये question C S C L two है कैल्शियम क्लोराइड, इसका आप परमाणु भार निकालिए, तो क्या करेंगे कि इसका कैल्शियम का बीस दूना चालीस होता है, तो चालीस प्लस अब इसको करिए कितना हो जाएगा? आमतौर पे चौंतीस, चौंतीस दूना कितना हो जाएगा? अड़सठ। तो आप जब करेंगे तो 108 आएगा, लेकिन जब इधर से करेंगे तो तीन बढ़ जाएगा, कितना हो जाएगा? 111। यानी अगर ऑप्शन अगर आपको दे दिया जाए एक सौ आठ, एक सौ नौ, एक सौ दस, एक सौ ग्यारह, तो आप 108 मार के आएंगे, जबकि आंसर होगा 111। इसलिए सब कुछ सही से याद होना चाहिए। कई सारे ऐसे तत्व हैं जिनमें ये दिक्कत होता है परमाणु भार में, और अगर नहीं याद रहेगा तो आप गलत टिक करके आएंगे, और ये सब क्वेश्चन पूछते ही हैं, परमाणु भार निकालिए कई सारे। तो ये हो गया। अब देखिए कि मॉडर्न Periodic Table में जितने भी तत्व हैं उनमें याद करने वाली कौन सी बात है। तो सबसे पहले याद करने वाली बात यह है कि इस तरीके से हम 18 बना लेते, एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह। अब देखिए इस तरीके से जितने भी हैं बना लेते हैं। क्यों बनाया जा रहा है? क्योंकि इसको याद करने में आसानी होगी। बात समझ में आ गया? अब देखिए 18 है और इस तरीके से कितना है? 7 है, 7 है और 2 नीचे है। बात समझ गए? इसको बोलते हैं लेंथेनाइड, इसको बोलते हैं एक्टिनाइड। ये 7 है। अब देखिए सबसे पहले आते हैं जो पहला हमारा है, तो पहला कौन सा है? हाइड्रोजन है, हीलियम है, लिथियम। इसमें भी क्या है कि इसका भी दोष क्या है कि जो लेंथेनाइट और एक्टिनाइट श्रेणी है, यहीं पे लेंथेनाइड और एक्टिनाइड, ये इसको एक प्रॉपर प्लेस इसमें नहीं मिल पाया, इसलिए इसको बाहर रखा गया है, पहला कमी। और दूसरा कमी ये है कि हाइड्रोजन जो है कि उसको सही जगह नहीं रखा गया है। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन का गुण जो है कि आ, लिथियम वाले के साथ भी मिलता है और क्लोरीन वाले के साथ भी मिलता है, यानी 17 वाले के। तो जो हमारा पहला है यहाँ क्या है? हाइड्रोजन है, लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है, रूबिडियम है, सीजियम, फ्रांसियम। अब ये जो हमारा है इसको हम बोलते हैं क्षारीय, क्षारीय धातु। बात समझ गए? और इसको हम बोलते हैं क्षारीय, क्षारीय मृदा धातु। ये सब क्यों बोलते हैं? इसका रीजन है क्षारीय धातु मतलब ये समुद्र में पाया जाता है और ये समुद्र के तलहटी में पाया जाता है, इस वजह से। और जो सबसे लास्ट वाला है इसको बोलते हैं हम क्या? अक्रिय गैस, जो उसमें क्या क्या है? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इस तरीके से है। तो ये सब नहीं नहीं फ्लोरीन वगैरह नहीं है, ये 17 वाले में है फ्लोरीन, क्लोरीन। इसको हम बोलते हैं क्या?
ये समुद्र में जो पाए जाते हैं तत्व तो वो वाले सत्रह में है, गैस के फॉर्म में होते हैं। और अट्ठारह में अक्रिय गैस है। अट्ठारह में अक्रिय गैस में कौन कौन होगा, हीलियम होगा और नियान, आर्गन, जेनान, क्रिप्टॉन, रेडान, इस तरीके से होगा। और ये हो गए दो क्षारीय धातु, क्षारीय मृदा धातु, और ये हो गया आपको समुद्र में पाए जाने वाले, और ये अक्रिय। तो यहाँ तक पता चल गया। और ऑक्सीजन किस में होता है, सोलह में। पंद्रह में कौन सा होता है ये पता कर लेना है। ये सब जितने भी हैं बारह वाले कार्बन का है। तो इस तरीके से ये सब याद, क्योंकि अगर आप पूछ लेगा कि क्लोरीन किस वर्ग में है तो आपको ये बताना होगा कि सत्रहवें वर्ग में है। अगर पूछ लिया जाए कि जो है कि अक्रिय गैसों को Periodic Table में कहाँ पे रखा गया है, तो आपको इतना याद होना चाहिए कि अठारहवें वर्ग में रखा गया है, इस तरीके से रखा गया है। ये चार तरीके की प्रॉपर्टीज थी जो कि पढ़नी थी स्टार्टिंग में ही। बाकी मुजले वगैरह सब कुछ पता चल गया। अब इसके बाद आते हैं Periodic Table में और भी कई सारे प्रॉपर्टीज हैं, जैसे कि ऊपर से नीचे आएंगे तो अगर हम Periodic Table में यहाँ पे हम छोटा सा लिख देते हैं, देखिए ऊपर से अगर नीचे आएंगे तो धात्विक प्रकृति क्या होगी, प्रकृति क्या होगी, बढ़ेगी। समझ गए, धात्विक प्रकृति बढ़ेगी, एक प्रॉपर्टी। ऊपर से नीचे आएंगे तो धात्विक प्रॉपर्टी बढ़ेगी। एक प्रॉपर्टी अगर इसी का उल्टा हो गया कि नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो क्या होगा, धात्विक प्रकृति घटेगी। अब देखिए अगर इधर से इधर जा रहे हैं तो क्या होगा, इलेक्ट्रो निगेटिविटी क्या होगी, इलेक्ट्रोनिगेटिविटी क्या होगी, बढ़ेगी। बात समझ में आ गया। इधर से इधर जाएंगे आप, धात्विक प्रकृति में भी यही होगा। अगर इधर से इधर जाएंगे आप, बाएं से दाएं जाएंगे तो क्या होगा, अधात्विक प्रकृति क्या होगी, बढ़ेगी। या फिर इस तरीके से, ये एकदम सही है कि ऊपर से नीचे आएंगे तो धात्विक प्रकृति बढ़ेगी, या फिर दाएं से बाएं आएंगे तो धात्विक प्रकृति बढ़ेगी। अब देखिए दाएं से बाएं से दाएं जाएंगे, इधर से इधर जाएंगे तो क्या होगा कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होगा, बढ़ेगा। बात समझ में आ गया। अब देखिए अगर ऊपर से नीचे आएंगे तो क्या होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घटेगा। बात समझ गए। तो इसलिए यहाँ पे हम लिख देते हैं क्या कि नीचे से ऊपर जाएंगे तो क्या होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगा। यहाँ पे बढ़ने का साइन है, यानी इधर से इधर जाएंगे, साइन को समझ लीजिए बस सिंपल सा कि ऊपर से नीचे आ रहा है तीर कहाँ है, ऊपर से नीचे, नीचे जा रहा है तीर, और दाएं से बाएं जा रहा है, दोनों केस में क्या होगा, धात्विक प्रकृति बढ़ेगा। और बाएं से दाएं जा रहे हैं और नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगा, ये बढ़ने का साइन है। अब इसके बाद हम आते हैं कि परमाणु त्रिज्या हो गया या परमाणु त्रिज्या। तो परमाणु त्रिज्या क्या होगा कि परमाणु त्रिज्या इधर से इधर आएंगे तो बढ़ेगा और ऊपर से नीचे आएंगे तो परमाणु त्रिज्या बोलिए या परमाणु का साइज, दोनों क्या होगा, बढ़ेगा। हम बढ़ने का ही ले रहे हैं। तो आप अगर इधर से इधर जाते हैं तो क्या होता है, घटता है। इस वजह से हम बता दिए कि अगर राइट से लेफ्ट आएंगे तो क्या होगा, परमाणु त्रिज्या बढ़ेगा, या ऊपर से नीचे आएंगे तो परमाणु त्रिज्या बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि सेल की संख्या बढ़ती है। यहां तक पता चल गया। अब देखिए इसमें कई सारे ऐसे तत्व हैं जैसे कि एस वाले तत्व हैं जिसके लास्ट में एस सेल होता है, जैसे हाइड्रोजन हो गया, ये सब इसको एस वाले तत्व हैं तो ये जनरली मेटल वगैरह होते हैं। अब देखिए पी वाले तत्व हैं जिनका लास्ट सेल पी में होता है, तो उनको हम क्या बोलते हैं, जनरली अधातु या गैस होता है। बात समझ गए, अधातु या गैस होता है। और ऐसे जिनके लास्ट में डी वाला सेल होता है, जिनका लास्ट सेल डी होता है, इनको क्या बोलते हैं हम, संक्रमण तत्व, संक्रमण तत्व। बात समझ गए। और ऐसे तत्व जिनके लास्ट सेल एफ होता है, यानी लास्ट इलेक्ट्रॉन एफ वाले सेल में होता है, चार तरीके का सेल होता है, एस पी डी एफ। बात समझ में आ गया। ये आप जो है कि आप बाउ का लॉ पढ़े होंगे कि वन एस टू इस तरीके से कैसे सजा के रखते हैं, उनका भी नियम है ये कि हम परमाणु भार जो है कि क्रम, क्रमांक जो है उसको बढ़ते हुए क्रम में किस तरीके से सजाते हैं, वो आप टेंथ वाले क्लास में पढ़े होंगे कभी ना कभी। तो इस तरीके से एफ है, अगर एफ में जा रहा है तो ये क्या होगा, रेडियो, रेडियो एक्टिव। बात समझ गए, रेडियो एक्टिव तत्व है इस तरीके से। अब ये हो गया। अब देखिए कॉपर एजी और एयू, कॉपर एजी और एयू, ये हो गया। इस तरीके से क्या है कि एक ही समूह में होते हैं। बात समझ गए, यहां तक हो गया। अब, अब देखिए यहाँ पे ये सारी चीजें कई ऐसे ऐसे याद किया जाता है। जैसे किसी को नहीं याद होता है तो hydrogen lithium, hydrogen lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. उसके बाद क्या होता है, यहाँ से मैग्नीशियम वाला होता है तो कैल्शियम, मैग्नीशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ऊपर भी क्या होता है, बोरान होता है। इस तरीके से सब याद किया जाता है। इस तरीके से याद करेंगे तो नहीं याद हो पाएगा, इस तरीके से याद किया जाता है ऊपर से नीचे आते हुए। लेंथेनाइड, एक्टेनाइड, ये सब की बात हम कल के वीडियो में करेंगे। और भी देखिए कई सारे तत्व हैं जिनका आपको नाम इस तरीके से होगा, जैसे सोडियम है तो Na हो जाएगा, जबकि हाइड्रोजन है तो एच से स्टार्ट हो जाएगा, लेकिन क्लोरीन है तो Cl से स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन कैसे कई सारे ऐसे तत्व हैं जिनको उच्चारण कुछ और तो और होता है और उनका जो लिखने का प्रतीक होता है वो कुछ और होता है। तो इसके बारे में भी हम कल बताएंगे। क्यों? क्योंकि ये सब जो है हमारे कंट्री का लैंग्वेज नहीं है, ना ही इंग्लैंड का है। तो ये जो है कि इजिप्ट एक, इजिप्ट बोल रहे हैं, ग्रीक एक कंट्री है, वहाँ पे लैटिन लैंग्वेज चलता है, तो उसके हिसाब से ये सब रखा गया है। जैसे रोमन, रोमन अंक होता है उसी तरीके से ये भी सब वहीं का है। तो इस तरीके से अलग-अलग होता है। अब जैसे कई सारे तत्व का मॉलिब्डेनम है तो मॉलिब्डेनम का एमओ कई लोग बोलेंगे, लेकिन अगर वहीं कहीं पे टंगस्टन है तो टंगस्टन का लोग सोचेंगे कि टी होता है, लेकिन टी नहीं होता है, डब्लू होता है। कई सारे तत्व का जो है कि बदल जाता है। जैसे पोटेशियम ही है तो के हो जाता है, सोडियम है तो एन ए हो जाता है। इस तरीके से किसका किसका सब इंपॉर्टेंट वाला हम बता देंगे। आज का वीडियो में इतना ही, बाकी हम कल बात करेंगे। अगर कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और सबसे अंतिम बात यह है कि आप कम से कम वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए।